राई के कैम्प दो मैं बारवी के एक शात्र की हत्या के बाद नगर निगम ने हत्या के आरूपियों की घर को गरानी के करबाई शुरू कर दी है के निदेश के बाद में निगम ने सभी हत्या के आरूपियों के घरों पर नोटिस भेज कर उनकी संपत्ति के दस्तों बेजबांगी वहीं शेत्र में श्रांती बना रखने के लिए बैस्वाली नगर बधायक ने खुद पुलिस के साथ मंगल बार रात एक शेत्र का गश्ट अश्रारी नगर बधायक ने एलान कर दिया कि वे सभी हत्या के आरूपियों के घरों में बिल्डोजर चलवा देंगे निगम की संपत्ति विभाग को निर्देशित किया है कि वो उनके मकानों का वेरिफिकेशन करें और यदि वो कबजे या अन्य तरह से गलत मकान बनबा वांगे दस्तावेज ना देने पर निगम उनके खिलाप में कारवाई करेगा रिकेश ने कैम्प का दौरा किया है इस दौरान वो चात्र की हत्यासी पीडित परिबार के सदस्चों से मिले उनकी हर संभव मदद का भी आश्वासन दिया है इसके बाद वो आरूपियों के एक शेतर में भी पहुंची इस दौरान रात में जो भी दुकान खुली पाई गई है उनको विधायक ने बंद करवाया और फटका लगाई मैं पता देना चाहता हूं इस मंच से आपके आज का दीने याद रखे एक भी अप्राद मेरे विधान सभा छेतर में हुआ जीवं के हत्यारों के घर में कर से बुल्डोजर चलेगा बुल्डोजर चलेगा एक भी अगर किसी दर्की के साथ छेवचार की घटना हुई एक भी अगर अप्राद करने वाले नशे में निला एक भी अगर चाकू बाजी हुई वो अप्रादी ये समझ ले वो अपरादी को सीधा संदेश इस बैकुन धाम के परित्र जगे से कह रहा हूँ है क्योंकि मुझे मालूम है मुझे मालूम है जब वो अपने बच्चों को अपराद के लिए भेजते हैं तो उसने मकान भी अवेद बनाया होगा मुझे यह भी मालूम है कि वो अपनी जबीन पर दूसरे की जबीन पर भी कपज़ा करके उसने मकान मनाया होगा वो अपरादी यह समझ ले वो तो नशे के हालत पर अपराद करता है लेकिन जान ले कि वो सिब अपराद नहीं कर रहा है अपने माँ, बाप और भाइब पहन के चत भी वो चीन रहा है उसमें निश्यत उसे बुल्डोजर चड़ने का काम होगा